Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों ऑनर ने इंडिया में अपना एक और किलर स्पेक्स वाला फाइव जी स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है जो कि Honor seventy lite. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Honor seventy lite के कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस के T F T L C D display आपको देखने को मिलेगी। Aspect ratio twenty to nine होगा और screen density two hundred seventy P P I होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की तो यह मोबाइल आपको एक सौ चौरानवे ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि इन हैंड फील में काफ़ी ज़्यादा बल्कि होगा और इस मोबाइल का रिफ्रेश रेट नब्बे हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक डिसेंट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जी पी यू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड ट्वेल्व ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। Chipset Snapdragon four hundred eighty plus five G होगा, जिससे कि आपको इस मोबाइल की डे टू डे परफॉर्मेंस एकदम बटरी स्मूथ देखने को मिलेगी। लेकिन गेमिंग के वक्त आपको काफ़ी ज़्यादा हीटिंग इशू भी इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के जी पी यू की तो इस मोबाइल में Adreno six hundred nineteen G P U आपको देखने को मिल जाएगा। तो गेमिंग ग्राफिक्स बस आपको इस मोबाइल में एवरेज ही देखने को मिलेंगे और गेमिंग के वक्त काफ़ी ज़्यादा लैग इशू भी आपको इस मोबाइल में देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक एवरेज प्लेटफॉर्म होगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें आपको बावन और दो मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में एच डी आर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की तो आप इस मोबाइल से टेन एटी पी में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फोटोज़ और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो इस मोबाइल में एट मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी टेन एटी पी होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल का कैमरा सेगमेंट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की तो इस मोबाइल में micro S D card slot आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी एक सौ अट्ठाईस जी बी होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की तो ये मोबाइल बस आपको चार जी बी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो इस मोबाइल में डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और three point five M M jack का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। आप बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी की, जिसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी L F P battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में बाईस पॉइंट पाँच वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस मोबाइल में two point zero type C U S B port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर इस मोबाइल में नहीं होगा। अगर बात करें एन एफ सी की तो इस मोबाइल में एन एफ सी का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और release date की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की तो यह मोबाइल आपको ब्लैक, ब्लू और सिल्वर कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस बीस हज़ार दो सौ नब्बे होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के release date की तो यह मोबाइल इक्कीस जुलाई को रिलीज़ हो जाएगा।
ओवरऑल देखा जाए तो Honor की तरफ से आपको इस मोबाइल में काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका इक्कीस हज़ार का बजट है तो आपको ये मोबाइल ज़रूर लेना चाहिए। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस मोबाइल के रेटिंग की। तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी seven point five out of ten. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।